Everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज का हमारा टॉपिक है indian transnational corporation TNCs। And guys, ये notes चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप notes डाउनलोड कर सकते हैं। सो, देखो, indian transnational corporation क्या चीज़ है। It is the one that has its headquarters in India. यानी जो ये इंडियन tncs हैं, इनका हेडक्वार्टर किस में होता है? इंडिया में। बेसिकली इंडिया की कंपनी होती है, रजिस्टर्ड इंडिया में होती है। लेकिन इसका जो बिजनेस है वो कहाँ फैला होता है? अदर कंट्रीज़ में, दूसरी जगह फैला होता है। ठीक है, हेडक्वार्टर होगा इंडिया में और बाकी ब्रांचेज, सब्सिडरीज, ऑफिसेज, फैक्ट्रीज ये सभी दूसरे देशों में भी होंगे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। इनके फीचर्स क्या हैं? The Indian TNCs are engaged in manufacturing and service activities to exploit resources and markets of other countries. जो इंडियन tncs होते हैं वो बेसिकली किस काम में इन्वॉल्व होते हैं? मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस एक्टिविटीज़ में। और ये क्या करते हैं? दूसरे देशों की रिसोर्सेज और मार्केट्स को यूज़ करते हैं आगे बढ़ने के लिए। नेक्स्ट देखो, it concentrates in the developing country. और मेन इनका कंसंट्रेशन क्या होता है? डेवलपिंग कंट्रीज, ऐसी कंट्रीज जो भी डेवलप कर रही हैं। ठीक है, डेवलप्ड नेशंस नहीं होते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज होती है, जैसे कि Malaysia, Indonesia and Singapore. Next point है आपका, Indian TNCs are smaller in size. इनके साइज काफ़ी छोटे होते हैं किसके कंपैरिजन में? डेवलप्ड कंट्रीज़ के। अब जैसे यूएसए और इंडिया को कंपेयर करेंगे तो इंडिया की जो कंपनी है वो छोटी होगी साइज में। It uses low cost और product differentiation strategy to meet competition from foreign MNCs. अब भाई इनको कंपटीशन तो लड़ना पड़ता है दूसरे देश की मल्टीनेशनल कंपनीज तो, तो कैसे लड़ेंगी कंपटीशन में, कैसे आगे निकलेगी? लो कॉस्ट करके, अपनी कॉस्ट को खर्चा कम करके एंड प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, यानी कुछ अलग सा डिफरेंट सा प्रोडक्ट बना के जो है ये फॉरेन की जो कंपनी है उनसे कंपटीशन में आगे निकलने की कोशिश करती है। इसके साथ ये वीडियो आपका ओवर हुआ है।